Hello everyone, welcome to the alert classes. तो आज हम डिस्कस करेंगे आपकी class 9 की साइंस की बुक का चैप्टर 12, जो कि आपका BIOLOGY का चैप्टर है, improvement in food resources. यह आपका Iron Series का Lecture 3 है। अभी तक हमने इसके दो लेक्चर अपने चैनल पर अपलोड कर दिए। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो आप इसके बाद वो देख लीजिएगा ताकि आपको बेहतर समझ में आ सके। ठीक है, और ये आपकी BIOLOGY का लास्ट चैप्टर है और साइंस की बुक में जो आपकी BIOLOGY सब्जेक्ट है उसका ये लास्ट चैप्टर है, चैप्टर 3। ओके, और ये साइंस की बुक का भी आपका लास्ट चैप्टर है, चैप्टर 12। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज जो हम डिस्कस करेंगे वो हम करेंगे ऑर्गेनिक फार्मिंग। ठीक है, ऑर्गेनिक फार्मिंग के बारे में हम डिस्कस करेंगे कि ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या है और ये किस तरीके से होती है। ठीक है, तो देखिए ऑर्गेनिक फार्मिंग में जो हम यूज़ करते हैं फर्टिलाइज़र्स वो ऑर्गेनिक तरीके के होते हैं, यानी कि जैसे फॉर एग्जांपल जैसे काउ डंग है उसका हम यूज़ करेंगे। तो आपने देखा होगा कि बहुत से फार्मिंग जो अब होती है तो वो लोग जब अपनी सब्जियां लाते हैं या अपनी क्रॉप लाते हैं या फसल लाते हैं तो वो ये कहते हैं कि ये हमारी ऑर्गेनिक तरीके से करी हुई फार्मिंग है, यानी कि ये फसल ऑर्गेनिक तरीके से उगाई गई जिसमें फर्टिलाइज़र का यूज़ नहीं किया गया। ठीक है, तो चलिए इसके बारे में देखते हैं। Use of fertilizers and pesticides, pesticides has their own disadvantages. ठीक है, फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स का डिसएडवांटेज है। ठीक है, they cause pollution, damage soil fertility. जो पॉल्यूशन करते हैं सॉइल की फर्टिलिटी को डैमेज करते हैं इन लॉन्ग रन, और सॉइल जो फर्टिलिटी होती है उसको डैमेज रखते हैं काफ़ी लंबे वक्त तक की। Grains, fruits, vegetables obtained may contain harmful chemical in small amount. For example, अगर आप किसी भी फसल में फर्टिलाइज़र का यूज़ कर रहे हैं या पेस्टिसाइड का यूज़ कर रहे हैं तो उसका स्मॉल अमाउंट ऑफ केमिकल वो हमारे फ्रूट्स, वेजिटेबल्स या ग्रेन्स में चला जाता है। Okay, organic farming is a farming system will no or very little use of chemicals like fertilizers and pesticides. ठीक है, different way to protect food grains before they are stored for future use. Drying. ठीक है, अगर हम कोई भी फसल को स्टोर कर रहे हैं फ्यूचर यूज के लिए तो हम उसे किन तरीकों से रखेंगे। फर्स्ट हमारा है ड्राइंग। ठीक है, ड्राई रखेंगे हम। The food grains should be properly dried.
in the sun. जो फूड ग्रेन्स होते हैं हम उन्हें प्रॉपर तरीके से सनलाइट में सुखाएंगे, यानी कि ड्राई करेंगे। मेंटेनेंस ऑफ हाइजीन, और हम उसमें हाइजीन को मेंटेन करें। The grains must not contain insects, ठीक है, इंसेक्ट्स ना हो उसमें। जो गोडाउन्स होते हैं शुड बी क्लीन हो अच्छे तरीके से, और जो क्रैक होते हैं रूफ में वो सारे बंद हो। On the walls and floor should be sealed completely. ये जितने भी क्रैक्स होते हैं ये सील्ड होना चाहिए कम्प्लीटली, ओके। नहीं तो फॉर आप ये समझ सकते हैं कि अगर किसी गोडाउन के अंदर क्रैक है तो वहाँ से कोई भी इंसेक्ट आ सकता है या चूहा ही आ गया, ठीक है, जो सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचाएगा। उसके बाद आपके फंजाई आ गई या कोई भी बैक्टीरिया आ गया जो ग्रेन को ख़राब कर सकता है, या बहुत सी चीज़ें होती हैं जो ग्रेन को ख़राब कर सकती हैं। और पानी भी आ सकता है, बरसात हुई, बारिश हो गई तो उसकी वजह से सील हो जाएगा, तो उससे भी वो जो ग्रेन्स होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं, ओके। तो वो पूरी तरह से सील्ड होना चाहिए। अब सी हम बात करेंगे फ्यूमिगेशन, यानी कि फंजाई से हम किस तरीके से रोकेंगे। Godowns and store should be properly sprayed with fumigants. अब जो गोडाउन्स होते हैं उनको प्रॉपर तरीके से स्प्रे किया जाता है, और स्प्रे जो किया जाता है वो फ्यूमिगेंट्स से किया जाता है, ठीक है। Specially this the seeds should be treated with insecticides and fungicides. Specially ये जो हम ट्रीट करते हैं वो सीड्स में करते हैं, यानी कि बीजों के लिए, ओके। अब हम स्टोरेज डिवाइस की बात करेंगे कि हम किस तरीके से स्टोर करेंगे। Clean and dried grains should be stored in gunny bags, यानी कि हम उन्हें गनी बैग्स में रखेंगे। अदर प्रॉपर बैग्स, इसके अलावा और भी बैग्स हो सकते हैं प्रॉपर, एयर टाइट हो, मॉइस्चर रेजिस्टेंस हो एंड टेम्परेचर रेजिस्टेंस हो। Storage device has been be developed by various organisation, और इसके अलावा भी जो स्टोरेज करने के लिए डिवाइसेस होती हैं वो वेरियस ऑर्गेनाइजेशन द्वारा डेवलप की जाती है, okay. This should be used, और ये यूज्ड होती हैं, ठीक है। एनिमल हस्बेंड्री की हम बात करेंगे। Animal husbandry is a scientific management of domestic animal. ये जो है डोमेस्टिक एनिमल के लिए एनिमल हस्बेंड्री है। In an efficient manner of food of to obtain food, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फूड हमारे लिए ऑब्टेन्ड हो और अदर यूजफुल प्रोडक्ट्स हम बना सकें, ठीक है, उनसे फ्रॉम देम। कैटल फार्मिंग का पर्पस क्या है? Purpose of the cattle farming is for getting milk, हमें दूध चाहिए, प्लगिंग फील्ड्स, खेतों को जोतने के लिए, ठीक है, जो हल चलाते हैं आपने देखा होगा, अब तो ट्रैक्टर से होता है, इससे पहले जो ट्रैक्टर से पहले आज भी देखने को मिल जाता है कि हल जो है वो कैटल के ज़रिए चलाए जाते हैं। पुल कार्ट फॉर ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है, पुल कार्ट होती है ट्रांसपोर्टेशन के लिए जिसे हम बैलगाड़ी बोलते हैं, ठीक है, आपने देखा होगा घोड़ा गाड़ी भी होती है। तो ये जो होते हैं कैटल ट्रांसपोर्टेशन होते हैं। टाइप्स ऑफ कैटल्स, काउ है आपका, बॉस इंडिकस, बफेलो है आपकी, बॉस बुबेलिस, ठीक है, ये इनका साइंटिफिक नेम है। ओके, अब हम मिल्क एनिमल्स की बात करेंगे। These includes milk production producing animals, sorry, this includes milk producing animals. अब इसमें फीमेल कैटल्स आते हैं जो मिल्क प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, milk animals. Draught animals, those animal which do not produce milk and are used for agriculture work. अब जो एनिमल दूध नहीं देते हैं वो एग्रीकल्चर वर्क में यूज आते हैं, ठीक है। Lactation period, the period of milk production between birth. Lactation period आपका क्या हो गया, ये वो पीरियड होता है जो between birth of a young ones and the next pregnancy, यानी कि यंग वंस की बर्थ से लेके नेक्स्ट प्रेगनेंसी तक का जो पीरियड होता है वो लैक्टेशन पीरियड होता है। तो हम इसको बोलते हैं is called lactation period. Okay, care of cattles, आप कैटल्स की केयर किस तरीके से करेंगे? Clean cleanness, roof shelter with good ventilation और protecting from rain, heat and cold. अब आप एक बात बताइए, जिस एनिमल से आप मिल्क ले रहे हैं या आप उससे एग्रीकल्चर का वर्क ले रहे हैं, लेकिन आप उसके रहने के लिए अच्छे इंतजामात नहीं करते, तो ये चीज़ गलत, ठीक है। तो उसके लिए हमें एक बेहतर वेंटिलेशन रखना चाहिए, ठीक है, ताकि वो शेल्टर हो, रेन से बच सके, गर्मियों में हीट से बच सके, सर्दियों में कोल्ड से बच सके, ठीक है। रेगुलर ब्रशिंग कीजिए आप ऑफ स्किन ऑफ कैटल, ठीक है। Sloping floor for shelter for avoiding water logging. अब जो फर्श होता है जहाँ पर एनिमल रह रहे हैं, वो फ्लोर ऐसा होना चाहिए कि अगर वहाँ पर किसी भी तरह पानी रुकता है तो वो डायरेक्ट चला चला, ठीक है। तो ऐसा ना हो कि गड्ढे हों वहाँ पे, आप वाटर जो है वो जा ही नहीं रहा और वो वहीं पे रुक गया है, तो वो गड्ढे बन जाते हैं, तो वहाँ से भी गंदगी होती है, तो ये क्लीननेस में ही आता है, ठीक है।
Second food roughage main mainly containing fibre. अब जो हम उन्हें खाने को दे रहे हैं उसमें फाइबर्स हो, कंसनट्रेट कंटेन प्रोटीन्स हो, food containing containing micronutrients, vitamin and minerals हो फॉर इनहेंस मिल्क प्रोडक्शन। अब क्या होता है, जो दूध देने वाली भैंस होती है या गाय होती है, अगर आप उन्हें प्रॉपर न्यूट्रिशन वाला फूड प्रोवाइड करो जिसमें विटामिन मिनरल्स हो, प्रोटीन्स हो, फाइबर्स हो, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हो, तो वो अच्छा दूध प्रोड्यूस करते हैं। लेकिन जब आप उन्हें प्रॉपर तरीके से खिला ही नहीं रहे तो उनकी बॉडी में बहुत कमज़ोरी है, तो वो आपको प्रॉपर तरीके से मिल्क नहीं दे सकते। ओके, अब हम बात करेंगे डिसीज़ की कि क्या क्या डिसीज़ हो सकती है। Disease can cause death and reduce milk production. ठीक है, अब जो कैटल्स होते हैं अगर उन्हें बुखार आ जाए, ठीक है, तो उनका जो दूध होता है वो कम हो जाए, ठीक है, उनका जो मिल्क प्रोडक्शन होता है वो कम हो जाता है, और अगर सीरियस डिसीज़ हो जाए तो उसमें उसकी डेथ भी हो जाती है। ठीक है, parasites are small organism living inside और outside the body of another organism. Parasites जो होते हैं वो स्मॉल लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं जो होस्ट की बॉडी के आउटसाइड एंड इनसाइड भी रहते हैं। They drive the food from the body to host, और ये फूड होस्ट की बॉडी से नहीं, ठीक है। एक्सटर्नल पैरासाइट्स ऑन स्किन, और जो एक्सटर्नल पैरासाइट होते हैं वो स्किन पे होते हैं। कैटल कॉज स्किन डिसीज, उसमें स्किन डिसीज हो जाती है। Internal parasites like worms such stomach and intestine problems and flukes cause liver problems. तो क्या होता है, जो इंटरनल पैरासाइट्स होते हैं लाइक वॉर्म्स हो गए, वो स्टोमक में दिक्कत देते हैं, इंटेस्टाइन प्रॉब्लम्स देते हैं। फ्लूक्स जो होते हैं वो लिवर प्रॉब्लम्स देते हैं, ठीक है। Bacteria virus cause infectious disease, disease that can be easily transmitted from one to another. अब जो डिसीज़ होती है बैक्टीरिया वायरस वाली, ये इन्फेक्शियस डिसीज़ होती है और ये ट्रांसफ़र हो जाती है एक से दूसरे को बड़ी आसानी से। ओके, अब फॉर एग्जांपल जैसे आपने देखा होगा जो मिल्क की डेयरी होती है उसमें अगर एक कैटल बीमार पड़ गया तो अदर भी बीमार होने लगा, क्योंकि वो साथ में रहते हैं। तो वो वाली जो डिसीज़ होती है वो बैक्टीरिया और वायरसेस, वायरस वाली डिसीज़ होती हैं और इन्फेक्शियस डिसीज़ होती हैं, तो वो ट्रांसपोर्ट करती चली जाती हैं, ट्रांसमिटेड हो जाती है एक से दूसरे को। तो इस तरीके से ये चलती रहती है, तो इसीलिए वो प्रॉपर ट्रीटमेंट कराते हैं।
ताकि और हमारे कैटल बीमार ना हो। अब हम बात करेंगे पोल्ट्री फार्मिंग की, जहाँ पर आपके चिकन पलते हैं, ठीक है। Poultry farming is done for eggs and meats. अब ये जो होती है ये एग्स एंड मीट्स के लिए होती है। They both are they both are provide proteins to our diets. अब ये जो होते हैं ये हमें प्रोटीन प्रोवाइड्स करते हैं, एग एंड मीट। अब पोल्ट्री फार्मिंग में आपके जो ब्रीड होती है उसको हम ब्रॉयलर्स कहते हैं, ठीक है। ये मुर्गे होते हैं जो ब्रॉयलर्स होते हैं। Birds grow for obtain meat, ये मीट के लिए ऑब्टेन की जाती है और इनको हम ब्रॉयलर्स कहते हैं। They can be used after six eight weeks for their birth, और ये छः से आठ हफ्ते में हमारे लिए यूज़फुल हो जाते हैं बर्थ से। जब ये पैदा हुए उसकी छः से आठ हफ्ते में ये तैयार हो जाते हैं। ओके, लेयर्स की बात करें हम, birds grow from birds grown for obtain eggs are called layers. अब ये जो होते हैं ये लेयर्स होते हैं जो हमें अंडे देते हैं। They can be used after twenty weeks. अब ये जो होते हैं ये जिस दिन से पैदा हुए उसके बाद हमारे लिए बीस वीक के अंदर यानी कि बीस हफ्तों में यूजफुल हो जाते हैं। When sexually maturity, और ये सेक्सुअली मैच्योर हो जाते हैं। Has been attempt to lay eggs, और ये अंडे देने लगते हैं। Most of their broilers and layers are cross. तो इसमें क्या होता है, जो ब्रॉयलर्स होते हैं और लेयर्स होते हैं ये क्रॉस ब्रीड्स होते हैं। ओके ओके तो अब हम बात करेंगे breeding is done to enhance following properties in hen. ठीक है, हेंस में ब्रीडिंग फॉलोइंग प्रॉपर्टीज होती है ब्रीडिंग की। हमें क्या चाहिए, मोर एंड बेटर क्वालिटी की के चिक्स चाहिए, यानी कि जो हमें मुर्गी के बच्चे चाहिए वो बेहतर और मोर क्वालिटी के होना चाहिए, जिनका लो मेंटेनेंस हो। Breeding is done to produce dwarf broilers meat giving birds. ठीक है, जो ड्वार्फ ब्रॉयलर्स होते हैं वो मीट गिविंग बर्ड्स होते हैं। Feeding cost is the biggest expenses. ठीक है, अगर हम कोई भी पोल्ट्री फार्मिंग है और उसमें अगर हमारे पास ऐसा मुर्गी ऐसे चिक्स आ गए जिनकी क्वालिटी मतलब उन्हें खिलाने में खर्चा ज़्यादा आ रहा है, तो वो हमारे लिए नुकसान वाला सौदा हो जाता है। तो जो लोग पालते हैं वो इस चीज़ पर ध्यान रखते हैं, जो फार्मिंग कर रहे होते हैं पोल्ट्री फार्मिंग, जो मुर्गी पालन कहलाता है, वो इस बात पर ध्यान देते हैं कि हम ऐसे बच्चे लें जो कम खाएं, क्योंकि खाने का ही खर्चा सबसे ज़्यादा होता है और ये एक्सपेंसिव होता है इन पोल्ट्री फार्मिंग में। ठीक है, broiler dwarf broilers need less food and can reduce cost by thirty percent. अब जो ड्वार्फ ब्रॉयलर्स होते हैं ये कम खाना खाते हैं, जिसकी वजह से जो कॉस्ट होती है वो थर्टी परसेंट कम हो जाती है। और also they can tolerate more heat, और ये ज़्यादा गर्मी सहन कर सकते हैं। जब गर्मी ज़्यादा पड़ती है तो चिक्स की डेथ होने लगती है। और अगर क्या कहते हैं हमें ऐसा चिक मिल जाए जो हीट को सह सके तो वो बेहतर रहता। तो जो ड्वार्फ ब्रॉयलर्स होते हैं ये तीस परसेंट हम जो खाते हैं, खाने का जो खर्चा होता है उसमें तीस परसेंट की कटौती हो जाती है और उसके बाद ये ज़्यादा गर्मी सहन कर सकते हैं। ठीक है, अब हम बात करेंगे फिश प्रोडक्शन। ठीक है, फिश में जो आती है जो हम लोग खाते हैं, catla, silver carp, rohu, grass carp, mrigal, common carp. Okay okay, तो अब हम बात करेंगे fish production is a great source of protein to our diet. Okay, fish production जो है वो ग्रेट सोर्स है प्रोटीन डाइट का। ठीक है, fish production is of two type. Fish production जो होता है आपका टू टाइप का होता है। फर्स्ट की हम बात करेंगे फिन्ड फिश प्रोडक्शन, या आप इसे ट्रू फिश प्रोडक्शन कह सकते हैं। इसमें क्या होता है, production and management of cartilaginous and bony fishes such as pomfret, pomfret, tuna, cod, catla, prawns, rohu, ETC और भी आती हैं। तो इसके अंदर जो प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट होता है फिश का वो कार्टिलेजिनस एंड बोनी फिशेस का होता है। ओके, अनफिन्ड फिश प्रोडक्शन की हम बात करेंगे, इसमें आपकी शेल फिश आती है। Okay, production of shell fish such as prawns, mollusca. Okay, तो ये अनफिन्ड फिश प्रोडक्शन है। Depending on the mode of obtained fishes, fishing are of two types. First हम बात करेंगे कैप्चर फिशिंग की। कैप्चर फिशिंग जो है आपकी naturally living fishes in various water bodies are captured. जो फिश नेचुरल तरीके से रह रही होती है उनको हम जो कैप्चर करते हैं वो आपकी कैप्चरिंग कैप्चर फिशिंग कहलाती है। ओके, सेकंड हम बात करते हैं कल्चर फिशिंग की। Fishes to fishes of desired varieties are cultivated in confined areas with utmost care to get maximize maximum yields. Okay, अब जो कन्फाइंड एरियाज में जो आउटमोस्ट केयर करना पड़ती है और उसके लिए हमें मैक्सिमाइज यील्ड मिलती है, ठीक है, desire variety. This is also called aquaculture. तो इसको हम कहते हैं aquaculture. Aquaculture can be done in अब ये जो एक्वाकल्चर जो डन होगा वो ओशियंस में होगा, रिवर्स में होगा, लेक्स में होगा, पॉन्ड्स में होगा, एक्सेट्रा, जो जगह इसी तरह से हो, ठीक है। When it is done in oceans it is called mariculture. अब ये जो ओशियन में डन होता है उसको हम बोलते हैं मैरीकल्चर। ओके, मेराइन फिशिंग। अब हम बात करेंगे marine fishing. Marine fishing includes fish production in ponds, rivers and reservoirs. ठीक है, तो ये मेराइन फिशिंग हो गई। Popular marine fishes include pomfret. जो पॉपुलर मेराइन फिशिंग है उसमें आपकी पॉम्फ्रेट आती है, टूना आती है, सार्डिन्स आती है, बॉम्बे डक आती है। Some costly fishes found in sea like nullets, prawns, seaweed, oysters. तो ये जो आती हैं मेराइन फिशिंग में। यूजिंग सैटेलाइट्स, अब इसमें आप देख सकते हैं सैटेलाइट्स का यूज हो रहा है। Region of high fish population in sea can be found. Echo sounders are also use. अब हमें हाई पॉपुलेशन पता लगानी है कि सी के अंदर फिश की कहाँ है, तो उसके लिए हम इको साउंडर्स का भी यूज़ करते हैं। तो उससे हमें पता चल जाता है कि सबसे ज़्यादा फिश किस एरिए एरिया में, ठीक है, सी के। Inland fishing, it includes fish production in fresh water, for example ponds, rivers, lakes, reservoirs and brackish water, for example estuaries. ठीक है, तो ये इनलैंड फिशिंग के एग्जाम्पल हैं आपके। कंपोजिट फिश कल्चर की हम बात करेंगे। Five to six variety in a single fish pond. पाँच से छः वेराइटी वेराइटी जो फिश की है वो एक ही पॉन्ड में पल पल लेंगे। ठीक है, हम उन्हें एक ही पॉन्ड एक ही पॉन्ड के अंदर पाल रहे हैं, पाँच से छः वेराइटी। ठीक है, अब उन्हें हम किस तरीके से पालेंगे ये चीज़ देखने की है। They are selected so that they do not competes for food. अब हम उन्हें इस तरीके से सिलेक्ट करेंगे कि ऐसा ना हो कि वो खाने के लिए कंपटीशन करें। अब सब एक ही वेराइटी की हुई और सब अलग अलग वेराइटी की फिशेज है, लेकिन हमने उन्हें सिलेक्ट सही तरीके से नहीं करा, तो वो सारी क्या करेंगी, अब वो एक ही तरीके का खाना खाती है तो कंपटीशन बढ़ जाएगा। ठीक है, तो उसमें दिक्कत बहुत ज़्यादा आएगी। They should have different food requirements. अब उनकी जो फूड की रिक्वायरमेंट्स हो वो अलग अलग हो। इसका एग्जाम्पल हम देखते हैं catla feed in the upper part of water. तो ये वाली जो फिश है अगर हम ये पॉन्ड में डालते हैं सिलेक्ट करके, तो ये अपर पार्ट जो होता है वाटर का उस पर फीड करती है। रोहू जो होती है feed in middle part of water, ये वाटर के मिडिल पार्ट में अपना फीड करती है। अब मिरागल्स कॉमन कार्प लेंगे हम, तो ये बॉटम पे खाती हैं, तो इन तीनों का कंपटीशन खत्म हो गया। कैटला है वो ऊपर चली आएगी, रोहू है बीच में खाएगी पॉन्ड के, और मिरागल्स या कॉमन कार्प है वो बॉटम पे खाएगी, तो यहाँ पर कंपटीशन है ही नहीं, ठीक है। एडवांटेज मोर यील्ड, हमें अब जो एडवांटेज है उसमें क्या होगा, मोर यील्ड मिलेगी। प्रॉब्लम्स क्या आती हैं, many fishes lay eggs during monsoon. जो मानसून का सीज़न होता उसमें जो फिशेज होती है ज़्यादातर वो अंडे देती हैं, ठीक है। Due to which number of fish will not grow fast, और इस तरह की फिशेज जल्दी ग्रो नहीं करती। सो हार्मोनल स्टिमुलेशन यूज़ करते हैं हम इसमें, यूजिंग दिस फिशेज। इस तरह की फिशेज पर हम हार्मोनल स्टिमुलेशन करते हैं। Can be made to reproduce any time, कि हम उन्हें कभी भी रिप्रोड्यूस करा सकते, ठीक है। ये प्रॉब्लम आती है। Bee keeping, it is the practice of keeping, caring, management of honey bees on a large scale for obtained honey and wax. तो इसमें बी कीपिंग जो होती है, जो मधुमक्खी पालन होता है, उसमें हमें क्या करना पड़ता है, प्रैक्टिस कीपिंग, ठीक है, caring, management of honey bees, ताकि लार्ज स्केल पर हमें हनी मिले और वैक्स मिले। Many farmers use bee keeping for additional small income. तो आपने देखा होगा कि बहुत से फार्मर्स होते हैं वो खेत के किनारे बी कीपिंग करते हैं, ठीक है। जैसे कि उनके बहुत सारे खेत पड़े हैं तो उन्होंने कहा कि चलो साइड इनकम हो जाएगी, मतलब मक्खी पालन ही कर ले रहे हैं, हमें शहद मिलता रहेगा और साइड इनकम भी हो जाएगी। तो वो आपने देखा होगा, कभी ट्रैवल करा होगा आपने, लॉन्ग करा हो या आपके आसपास भी हो सकता, तो आपको बॉक्सेस रखे मिलेंगे, बड़े बड़े बॉक्सेस होते हैं, तो वो आपको दिखाई देंगे, तो उसमें वो लोग मधुमक्खियाँ रखते हैं, बी कीपिंग होता है। Also they are big farms called, अब जो बिग फार्म्स होते हैं वो एपियराइज बी फार्म्स कहलाते हैं, ठीक है, एपियरी, ठीक है। The setting up for a number of bee hives in desirable location in a systematic manner. तो इसमें क्या होता है, जो बी हाइव्स होते हैं डिजायरेबल होते लोकेशन होती है और सिस्टमेटिक मैनर में होते हैं। That allows maximum pollen and nectar collection. अब इसके अंदर maximum pollen and nectar collection होता है। तो सम कॉमन इंडियन वेराइटीज होती है बीज की, इंक्लूड एपिस कैराना इंडिका, ये इंडियन बीज है, डॉर्सेटा रॉक बी है, फ्लोरल लिटिल बी है। तो ये आपकी बीज की वेराइटीज है।
वन इटालियन वेराइटी मेलीफेरा, जो हमारे पास इटालियन वेराइटी है mellifera is also use in India for commercial large scale. तो ये जो इंडिया में यूज़ होती है कॉमर्शियली लार्ज स्केल पर होती है production because of its following advantage. अब इसका जो प्रोडक्शन हो रहा है इंडिया में लार्ज स्केल पर क्यों हो रहा है इटालियन वेराइटी का, जाहिर सी बात है इसमें कुछ खूबियाँ होंगी, तो वो देखते हैं हम इसके इसमें खूबियाँ क्या है। A high honey collection capacity, इसके अंदर जो हनी को कलेक्ट करने की कैपेसिटी है वो सबसे ज़्यादा है और ये रिप्रोड्यूस फास्ट करती है, ठीक है। और इसके जो स्टिंग है वो लेस है, यानी कि छोटे हैं। B they stay in a bee hive for long, और ये बी हाइव में लॉन्ग टाइम तक स्टे कर सकते। हनी की बात करें, it is a dense sweet liquid. Honey जो होता है ये आपका डेंस स्वीट लिक्विड होता है। It is used in medicine के यूज़ में आता है। It is used as sugar, और आप इसे शुगर की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। It is used as a source of energy, और ये आपका एनर्जी का सोर्स है। Pasture pasturage pasturage is the availability of flowers to the bees for nectar and pollen collection. तो ये जो एबिलिटी है वो फ्लावर्स की bees for nectar and pollen collection की। और pasturage of flora is the type of crop, ठीक है, ये एक टाइप की flora is the type of crop, flower और other plants from which bees collect nectar and pollen to produce honey. अब ये जो बीज जो होती है ये जो कलेक्ट करती हैं, ठीक है, प्लांट से नेक्टर एंड पोलन, तो ये क्या करती है उससे हनी प्रोड्यूस करती हैं। It affects the quality and quantity of honey, और ये जो होता है ये हनी की क्वालिटी एंड क्वांटिटी पे भी इफेक्ट डालता है, ठीक है, because different flora produce nectar and flora of different type. अब जो होते हैं ये डिफरेंट नेक्टर होते हैं, डिफरेंट फ्लोरा प्रोड्यूस करते हैं, तो उनके नेक्टर एंड पोलन भी अलग होंगे, तो उसके क्वालिटी एंड क्वांटिटी पे ही फर्क पड़ेगा। इसका एग्जाम्पल क्या, almond honey of Kashmir is very tasty. जो कश्मीर का एलमंड हनी आता है वो सबसे ज़्यादा टेस्टी होता है। ओके, अब आपने इसमें क्या सीखा वो देखते हैं हम लोग। What you have learn. There are several nutrients essential for crops. Of these, some are required in large quantities and are known as macronutrients, whereas rest of the nutrients are required in small, small quantities and are known as micronutrients. ठीक है, क्रॉप्स में क्या होता है, न्यूट्रिशियस क्रॉप्स होती हैं, ठीक है, उसमें लेस एंड लार्ज क्वांटिटी में माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं, और जहाँ पर न्यूट्रिएंट्स होते हैं small quantities are known as micronutrients, ठीक है। तो ये आपके पहले ही लेक्चर में मैंने बता दिया था। Manure and fertilizer are the main source of the nutrient supply to crops. तो जो क्रॉप्स के लिए न्यूट्रिएंट सप्लाई के लिए जो मेन सोर्स है वो मैनर या फर्टिलाइजर्स है। Organic farming is a farming system with minimal और no use of chemical as fertilizers. Organic farming जो है आपकी वो वो फार्मिंग है जिसमें आप फर्टिलाइजर्स का या केमिकल्स का यूज़ नहीं कर सकते करते, herbicides, pesticides, etc and with maximum input of organic manures. और उसके अंदर हम ऑर्गेनिक मैनर का यूज़ करते हैं जिससे रिसाइकिल फार्म वेस्ट होता है, हमारा जो फार्म वेस्ट होता है वो रिसाइकिल होता है एंड उसमें बायो एजेंट्स होते हैं विद हेल्दी क्रॉपिंग सिस्टम। इसीलिए ऑर्गेनिक फार्मिंग एक फार्मिंग एक हेल्दी क्रॉपिंग सिस्टम है। मिक्स्ड फार्मिंग जो है is a system of farming on a particular farm which includes crop production, raise of livestock etc. तो मिक्स्ड फार्मिंग मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। मिक्स्ड क्रॉप भी आपको बता दिया, is grow of two और मोर क्रॉप मोर क्रॉप्स, ठीक है, simultaneously of the same piece of land. ये एक ही खेत में होते हैं, यानी कि एक जहाँ पे हो रहा है ये मिक्स क्रॉपिंग होती है। ये पूरे अब मैंने आपको बहुत अच्छी तरह बताया है मिक्स क्रॉपिंग, ठीक है। Growing two और more crops in defined row patterns in is known as intercropping, ठीक है। अब दो रो एक है, दो रो एक एक फसल की है तो वो इंटरक्रॉपिंग होती है। The growing of different crops on a piece of land in pre plant succession is called crop rotation. आप एक के बाद एक फसल कर रहे हो तो ये आपकी क्रॉप रोटेशन कहलाती है। Vari varietal improvement is required for higher yield, good quality, biotic and abiotic resistance, shortening the maturity duration. Maturity duration short हो जाती है, wider adaptability and desirable agronomic characteristics, और इसमें एग्रोनॉमिक कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, ठीक है। अब हम बात करेंगे farm animals required proper care and management such as shelter, feeding, breeding and disease control. This is called animal husbandry. तो जो हम फार्म में एनिमल पाल रहे हैं या एनिमल फार्मिंग कर रहे हैं उसमें शेल्टर होना चाहिए एनिमल्स के लिए, उनको सही खिलाएं हम, उनकी ब्रीडिंग का ध्यान रखें, डिसीज कंट्रोल, ठीक है। तो ये सब जो चीज़ें आती हैं ये एनिमल हस्बेंड्री। पोल्ट्री फार्मिंग की हम बात करेंगे। Poultry farming is done to raise domestic fowls Poultry production includes egg production and broilers जो होती है चिक चिकन की जो होती है हम मीट के लिए यूज़ करते हैं, वो ब्रॉयलर्स होते हैं। प्रोडक्शन उनका जो होता है वो मीट के लिए होता है, पोल्ट्री मीट के लिए। ओके, सेकेंड हम देखते हैं to enhance poultry production cross breeding is done between Indian and exotic breeds for variety improvement. अब जो इसमें ब्रीडिंग होती है वो इंडियन एंड एग्जॉटिक ब्रीड्स जो होती है वो ब्रीडिंग करती है फॉर वेराइटी इम्प्रूवमेंट के लिए। Fish may be obtained from marine resources as well as inland resources. ठीक है, to increase production of fishes they can be culture in marine and inland ecosystem होती है। ठीक है, मेराइन फिश जो कैप्चर होती है is done by fishing nets, fishing nets से होती है, guided by echo sounders, echo sounders से गाइड किया जाता है एंड सैटेलाइट और satellites. Composite fish culture system is commonly used for fish farming. Bee keeping is done to get honey and wax. अब जो बी कीपिंग होती है वो हमें हनी एंड वैक्स के लिए होती है।